अभी तक जो हम लोगों ने जाना उसमें हम लोगों ने सबसे पहले देखा था कि किस प्रकार से एक आवेश होता है जो दूसरे आवेश के ऊपर बल लगा सकता है, और हम लोगों ने स्थिर वैद्युतिकी सीखी। फिर जब हम लोगों ने आवेश को गतिशील बनाया, किसी तार के अंदर उसे चलाने का प्रयास किया, तब हम लोगों ने विद्युत धारा के बारे में जाना और विद्युत धारा के बारे में जानने के बाद में हमारे सामने बहुत सारे उसके उपयोग सामने आ गए, बहुत सारी चीज़ें हमको समझ में आने लगी। इसके बाद में एक घटना घटी कि ओस्टेड ने एक प्रयोग किया और उस प्रयोग से उन्होंने पाया कि चलती हुई धारा या चलता हुआ आवेश, यानी कि विद्युत धारा या गतिशील आवेश के कारण चुंबकीय प्रभाव को उत्पन्न किया जा सकता है। और इस कारण जो है फिर लॉरेंस का फोर्स और जो है बहुत सारी चीजें हुई और हम लोगों ने ये जाना कि किस प्रकार से चुंबक जो है वो अपने आप में बर्ताव करता है और किस प्रकार से वह एक गतिशील आवेश यानी कि एक विद्युत धारा के प्रवाह के कारण उत्पन्न होता है। चुंबक के इस गुण के बारे में जानने के बाद में जिस तरीके से हम लोगों ने स्थिर वैद्युतिकी की बात की थी, उसी तरीके से जो है हम लोगों ने एक चुंबक को, भाई जैसे जो है हमें प्राकृतिक रूप से चुंबक प्राप्त होता है, हम लोगों ने उस चुंबक के बारे में भी अलग से बातें की। हम लोगों ने आ, कूलम का नियम देखा, हम लोगों ने गॉस का प्रमेय देखा और विद्युत धारा और चुंबक को जो है हम बहुत ही ज़्यादा गहराई से समझने तो लगे थे, लेकिन इसी बीच एक घटना हो गई। ये घटना क्या थी? ये घटना ये थी कि एक व्यक्ति ने सोचा कि जिस प्रकार से हम आवेशों को चलाने से, आवेशों को गतिशील रख के उसके चुंबकीय प्रभाव को देख सकते हैं, मतलब जिस प्रकार से हमें एक विद्युत धारा के कारण एक चुंबक की भांति व्यवहार करता हुआ परिपथ दिखाई दे सकता है, उसी प्रकार से क्या हम एक चुंबक से विद्युत धारा उत्पन्न कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी घटना है और इस घटना ने हमारे पूरे संसार और इसकी व्यवस्था को बदल कर रख दिया। तो आइए सबसे पहले Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम सब क्या बातें कर रहे हैं, हम कर रहे हैं परीक्षा की तैयारी। यहाँ पर जो है कक्षा बारहवीं की भौतिकी के लिए हम कक्षा 2023 के परीक्षा की तैयारी एग्जाम सीरीज के तहत कर रहे हैं। मैं यदि आप हमारे एप्लीकेशन में आएंगे तो यहाँ पर आपको एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के नाम से दिखाई देगा और इसका फायदा ये है कि यहाँ पर हमारे एप्लीकेशन में आपको एडिशनल कंटेंट्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि माइंड मैप हो गया, क्लास नोट्स हो गए और ये सारी चीज़ें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ में। अगर आप यूट्यूब में ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज हमारी चर्चा का विषय क्या है, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण एवं प्रत्यावर्ती धारा। विद्युत चुम्बकीय प्रेरण, अब हम लोगों ने ये चीजें सीखनी चालू कर दी हैं कि किस प्रकार से चुंबक की सहायता से हम विद्युत धारा उत्पन्न कर सकते थे।
पहले हम लोगों ने क्या देखा था? पहले हम लोगों ने देखा था कि किस प्रकार से ऑर्स्टेड ने एक प्रयोग किया और उन्होंने बताया कि किस प्रकार से विद्युत धारा से हम चुंबकीय प्रभाव को उत्पन्न भी कर सकते हैं, उसकी सही सलामत गणना भी कर सकते हैं। अब हम चुंबक से विद्युत धारा बनाने वाले हैं और ये है विस्फोट ऊर्जा का। इस घटना के बाद में हम लोगों ने ऊर्जा के बहुत सारे नए आयाम खोल दिए, बहुत सारे नए उपयोग खोल दिए और यहीं पर आएगी एक बार बात निकोलस टेस्ला और बेंजामिन फ्रैंकलिन की। तो आइए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर जो है पहले हम ब्लू ब्लूप्रिंट डिस्कस कर लेते हैं। ये ब्लूप्रिंट में जो है आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जो एक नंबर का है, फिर एक सवाल पूछा जाएगा जो तीन नंबर का है और एक सवाल पूछा जाएगा चार नंबर का है। ये एक विशेष चैप्टर है जहां पर से चार नंबर का सवाल पूछा जाता है। एक ही सवाल चार नंबर का इसी चैप्टर से आएगा। ये सवाल इनके स्ट्रक्चर और इन सारी चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। बस आप ये जान के चलें कि ये चैप्टर जो है क्या electromagnetic induction and alternating current यानी कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण और प्रत्यावर्ती धारा आपको आठ अंक देने वाले हैं। इस आठ अंक के लिए आपकी तैयारी क्या होनी चाहिए, आइए देखते हैं। चलिए तो सबसे पहले हम जो है चुंबकीय फ्लक्स के बारे में बात कर लेते हैं। हम लोगों ने इसके बारे में पहले भी बात की है। प्रति एकांक इकाई प्रति एकांक क्षेत्रफल गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहा जा सकता है। तो हम लोगों ने एक, एक कॉइल ले लिया या फिर एक सरफेस ले लिया और इसका जो है इसका क्षेत्रफल जो है यदि ए है और यहाँ पर अगर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी है तो हमको चुंबकीय फ्लक्स निकालने के लिए चुंबकीय फ्लक्स बराबर बी डॉट डी एस या फिर B dot A B dot A और यहाँ से जो है हम बोल सकते हैं कि ये हो जाएगा बी ए कॉस थीटा। और ये थीटा क्या है, तो भैया मैं आपको बता दूं कि जो है किसी भी क्षेत्रफल का जो है क्षेत्रफल सदिश जो होता है, एरिया वेक्टर होता है, उसके लंबवत होता है और इसके बीच में चुंबकीय क्षेत्र के बीच में जो भी कोण बनेगा, मतलब यदि आपको यहाँ पर सरफेस एरिया ऐसा नज़र आता है तो आपको इसका एरिया वेक्टर ऐसा नज़र आएगा और यहाँ जो कोण बनेगा वो थीटा है। और अलग-अलग कोण के लिए हमें समान परिस्थिति में भी अलग-अलग चुंबकीय फ्लक्स नज़र आ सकते हैं। ये चीज़ें देखने के बाद में हम बात करेंगे फैराडे की। फैराडे एक बहुत ही विजिलेंट, बहुत ही आ, दमदार साइंटिस्ट थे। इनका जो है जो कंट्रीब्यूशन हमारे ऊपर है वो विश्व में जो है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन रहा, क्योंकि इन्हीं के प्रयोग के बाद में हमारे लिए एक नए दरवाजे खुले। इस प्रयोग में क्या देखा हम लोगों ने, यहाँ पर जो है इन्होंने एक, एक एक कॉइल ले ली, एक कॉइल ले ली मतलब एक छल्ला ले लिया जो जो कि चालक तार से बना हुआ है। अब इन्होंने इस छल्ले के साथ में जो है क्या किया कि यहाँ पर जो है इन्होंने इसके दोनों सिरों को जो है एमीटर से कनेक्ट कर दिया। एमीटर से कनेक्ट करने के कारण जब भी यहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह होता है, एमीटर में जो है हमको पता चल जाता है कि कितनी धारा प्रवाहित हुई। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक चुंबक को जो है पहले इसकी ओर लाया तो देखा कि यहाँ पर एमीटर में विचलन प्राप्त होता है। इससे समझ में आया कि चुंबक को पास लाने पर इसमें जो है विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। इसके बाद में जब यहाँ इन्होंने चुंबक को यहाँ पर रोक के रखा तो समझ में आया कि चुंबक में यदि कोई गति नहीं हो रही है तो यहाँ पर कोई विचलन दिखाई नहीं देता है, मतलब कि विद्युत धारा उत्पन्न नहीं होती है यदि चुंबक किसी कुंडली के किसी जो है कॉइल के सापेक्ष जो है अगर स्थिर हो तो। फिर इन्होंने क्या किया कि इन्होंने इस चुंबक को पलट दिया और फिर से जो है इसको पास लाने का प्रयास किया। तो जब उत्तरी ध्रुव था तो जिस दिशा में धारा प्रवाहित हो रही थी, जिस दिशा में धारा प्रवाहित हो रही थी, जब इन्होंने दिशा को पलट दिया चुंबक की तो धारा के प्रवाह की दिशा भी बदल गई और हमको विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित होने लगी। इसका मतलब इन्होंने बताया कि चुंबकीय <coughs> ध्रुव को पलट देने से यहाँ पर धारा बदलती है। फिर इन्होंने क्या किया, इसको जो है बहुत ही तेजी से लाया तो उन्हें बहुत ही तेज धारा प्रवाहित होती हुई दिखाई दी। पलट कर फिर बहुत ही तेजी से लाया तो इन्हें फिर विपरीत दिशा में भी बहुत तेजी से धारा प्रवाहित होती हुई नजर आई। फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने इस चुंबक को यहां पर से दूर ले जाने का प्रयास किया। पहले जो है चुंबक जो है जब इन्होंने पास लाया था तब धारा प्रवाहित हुई थी। मान लेते हैं ये उत्तरी ध्रुव के लिए इस दिशा में और दक्षिणी ध्रुव के लिए इस दिशा में। तो चुंबक को पास लाने पर धारा प्रवाहित हुई और वो इस दिशा में हुई। इसके बाद में जब इन्होंने चुंबक को यहाँ से दूर ले जाने का प्रयत्न किया फिर भी धारा प्रवाहित हुई और इस बार वह विपरीत दिशा में हुई। इसी तरीके से जब इन्होंने दक्षिणी ध्रुव को इसके पास लाया तो उस दिशा में धारा प्रवाहित हुई और जब इन्होंने इसे दक्षिणी ध्रुव को इससे दूर ले जाने का प्रयास किया फिर से धारा की दिशा पलट गई। ये देखने के बाद में इन्होंने अपने प्रयोग को आगे बढ़ाया और इन्होंने क्या किया कि चुंबक लेने की बजाय इन्होंने एक विद्युत चुंबक ले लिया। विद्युत चुंबक ले, ले लेने के बाद में इन्होंने जो है ये प्रयोग दोहराया। तो ये प्रयोग जो है इन्होंने विद्युत चुंबक के साथ पहले ऐसे ही दोहराया और उसके बाद में इन्होंने विद्युत चुंबक को यहाँ रखकर इसके धारा के मान में परिवर्तन करते हुए इस प्रयोग को आगे बढ़ाया। जब इन्होंने देखा कि जब ये बटन चालू करते थे तो शून्य विद्युत धारा इससे प्रवाहित हो रही होती थी और जैसे जैसे धारा का मान बढ़ता था यहाँ पर भी हमको विपरीत दिशा में धारा दिखाई देती थी। लेकिन एक बार जब यहाँ पर की धारा संतृप्त हो जाती थी, यानी कि यहाँ की धारा अपने अधिकतम मान को प्राप्त कर लेती थी, तब यहाँ पर विचलन बंद हो जाता था, विद्युत धारा का प्रवाह बंद हो जाता था। फिर जैसे ही ये बटन बंद करेंगे तो यहाँ पर धारा कम होने लगेगी और धारा कम होते ही यहाँ पर दोबारा से जो है विद्युत धारा का प्रवाह चालू हो जाता था और जैसे ही इसमें की धारा पूर्णतः समाप्त तो हो जाती थी, यहाँ पर भी विद्युत धारा का प्रवाह बंद हो जाता था। तो अब इन्होंने जो है कुछ निष्कर्ष निकाले, उन निष्कर्षों की चर्चा कर लेते हैं। इन्होंने निष्कर्ष निकाले कि जब कभी भी कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, देखिए जब हम जो है क्या कर रहे हैं, जब चुंबक को हम पास ला रहे हैं तब हमको पता है कि यहाँ पर क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अधिक है, इसलिए प्रति एकांक क्षेत्रफल में चुंबकीय चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या भी अधिक होगी। और इसका मतलब यह है कि जितना फ्लक्स हमें यहाँ इस चुंबक के इतने पास में दिखाई देगा, उतना चुंबकीय फ्लक्स हमें चुंबक से थोड़ी दूरी पर दिखाई नहीं देगा। जब आप जो है चुंबक को कुंडली की ओर या कुंडली से दूर जो है गतिशील रखते हैं, ऐसी स्थिति में असल में आप चुंबकीय मतलब इस इस सर्किट से, इस कुंडली से होकर गुजरने वाली चुंबकीय फ्लक्स की मात्रा को जो है परिवर्तित कर रहे हैं। उसी प्रकार से जब यहाँ पर आप इस सर्किट को चालू या बंद कर रहे हैं, तब चालू करने के समय में विद्युत धारा का मान बढ़ रहा है। विद्युत धारा के मान बढ़ने के कारण यहाँ पर चुंबकीय प्रबलता का मान बढ़ता जा रहा है और चुंबकीय प्रबलता का मान बढ़ने से यहाँ से संबंधित जो है चुंबकीय फ्लक्स के मान में भी परिवर्तन हो रहा है। जैसे ही धारा जो है अपने अधिकतम स्तर में पहुंच जाती है, यानी कि सैचुरेटेड हो जाती है, उसके बाद में संतृप्त धारा के मान में कोई परिवर्तन नहीं होने के कारण यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स के मान में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता तो जो है अपने अधिकतम स्तर पर पहुंच जाएगी, लेकिन चुंबकीय फ्लक्स के मान में अब परिवर्तन बंद हो गया है। और हमें फिर इनके जो है प्रयोगों से समझ में आया कि दूसरी कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन के कारण धारा उत्पन्न होती है, सिर्फ वहां पर चुंबकीय क्षेत्र रखने से कुछ नहीं होगा। तो जैसे ही चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है, चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन को हम डी फाई बी बटा डी कर देंगे प्रति एकांक समय में चुंबकीय क्षेत्र के मान में परिवर्तन की दर। और जैसे ही इसमें चुंबकीय मतलब फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है, वैसे ही यहाँ पर विद्युत वाहक बल यानी कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ईएमएफ उत्पन्न होने लगता है। यहाँ पर जो है अनुपातिक नियतांक है। तो इस प्रकार से जो है हम लोगों ने देखा कि विद्युत फ्लक्स के मान में परिवर्तन की दर जो है उसके दोनों सिरों पर विद्युत वाहक बल यानी कि दोनों सिरों पर विभवांतर उत्पन्न करता है और इस उत्पन्न विभवांतर के कारण यहाँ पर धारा प्रवाहित होती है। तो यहाँ देखिए कि जब कभी भी कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उस कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है।
और कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा की उत्पत्ति चुंबक तथा कुंडली के मध्य सापेक्ष गति के कारण हो रही है। इन्होंने दंड चुंबक लिया और दंड चुंबक ले करके इसकी गति कराई तो सापेक्ष गति के कारण यहाँ पर विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है या विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है। ये बात कहने के बाद में उन्होंने दूसरी बात कही कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना में चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होने से ही परिवर्तन होने से ही प्रेरित विद्युत वाहक बल के उत्पन्न होने की घटना होती है। यदि आप फ्लक्स के मान में परिवर्तन नहीं करेंगे, यानी कि यदि यहाँ पर धारा जो है अपनी संतृप्ति को प्राप्त कर ले और उसके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता में कोई परिवर्तन ना हो तो फ्लक्स में कोई परिवर्तन नहीं होगा, और फ्लक्स में कोई परिवर्तन नहीं होगा तो दूसरी कुंडली में धारा उत्पन्न नहीं होगी, दूसरी कुंडली में ईएमएफ नहीं आएगा। अगली बात क्या है कि किसी परिपथ में चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन की दर के कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। ये घटनाएँ जो है, ये जो है उन्होंने क्या किए, निष्कर्ष निकाले, ये उन्होंने अपने अवलोकन के द्वारा बताया और उसके बाद में उन्होंने दो नियम दिए। क्या-क्या नियम दिए? पहला नियम कहता है कि जब कभी भी किसी परिपथ से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन किया जाता है, किसमें परिवर्तन किया जाता है? चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन किया जाता है, तो परिवर्तन, परिवर्तन के कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है और इसका अस्तित्व केवल उस समय तक रहता है जब तक चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहता है। अगर आप लगातार परिवर्तन करते रहेंगे तो लगातार आपको वहां पर धारा उत्पन्न होती हुई दिखाई देगी, लेकिन एक समान चुंबकीय क्षेत्र में जहां फ्लक्स में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, ऐसी स्थिति में किसी भी कुंडली के अंदर जो है विद्युत वाहक बल उत्पन्न नहीं हो सकता या विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो सकती। दूसरा नियम क्या कहता है कि प्रेरित विद्युत वाहक बल चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। अब जो है यहाँ पर ऋण चिन्ह क्यों दिखाई दे रहा है, इसका कारण क्या है? तो <coughs> आप ये समझिए कि बे, बेटा बाप को ही खा गया। अब इसका कारण क्या है ये आप समझने का प्रयास करें। इस <coughs> इस कुंडली में जो है आपको ये घटनाएं समझ में आएंगी। जैसे ही आपने बैटरी का बटन दबाया वैसे ही यहाँ पर धारा के मान में परिवर्तन होने लगा। पहले धारा शून्य थी और शून्य से अधिक अपने अधिकतम मान I am तक पहुंचने का प्रयास करेगी यह धारा। ये धारा के मान में परिवर्तन होने के कारण, क्योंकि धारा के कारण ही चुंबकीय क्षेत्र यहाँ पर उत्पन्न हो रहा है, इसलिए चुंबकीय क्षेत्र के मान में परिवर्तन होने लगेगा, जिसे हम डीबी के नाम से दिखा सकते हैं। अब चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन होने के कारण यहाँ पर फ्लक्स में परिवर्तन होगा, क्योंकि हमको क्या पता है कि फ्लक्स बराबर बी डॉट डी एस होता है, बी डॉट डी एस होता है। तो यहाँ पर बी डॉट ए कर देते हैं, चलिए बी डॉट ए होता है। यहाँ पर जो है क्षेत्रफल तो परिवर्तित हो नहीं रहा है, तो यदि हम फ्लक्स के यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के मान में परिवर्तन करेंगे तो विद्युत फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स अपने आप परिवर्तित होने लगेगा। इस परिवर्तन की दर जो है वो यहाँ पर विद्युत वाहक विद्युत वाहक बल के उत्पत्ति का कारण है। तो इस प्रकार से हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर विद्युत वाहक बल के उत्पन्न होने का कारण क्या है, फ्लक्स के मान में परिवर्तन है। लेकिन वो जो ऋण चिन्ह आपको दिखाई दे रहा था वो जो है अब आ, क्यों वहां पर दिखाई दे रहा है, इसके बारे में क्या चर्चा की जा सकती है, आइए देखते हैं। हम क्या देख रहे हैं कि ये जो विद्युत वाहक बल जो है यहाँ पर उत्पन्न हो रहा है, ये देखिए कि यहाँ पर जो है धारा के मान में परिवर्तन होने के कारण फ्लक्स में जो परिवर्तन हो रहा है उस परिवर्तन का उपयोग विरोध किया जा रहा है दूसरी कुंडली के द्वारा। ये बात समझ में नहीं आई तो हम एक बार जो है न्यूटन की गति के नियमों के बारे में चलें चर्चा कर लेते हैं। न्यूटन की गति के नियम में से जो पहला नियम था वो था जड़त्व का नियम, और जड़त्व का नियम कहता है कि हर एक पदार्थ में वह प्रवृत्ति होती है कि वह अपनी गतिज अवस्था में परिवर्तन का विरोध करता है। उसी प्रकार से हर एक कुंडली में जड़त्व होता है और वो जड़त्व इस प्रकार से होता है कि उसके द्वारा जो है उसके अंदर से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं के कारण उसमें एक नियत विद्युत फ्लक्स का मान होता है, और ये जो जड़त्व है वो जो है इसमें इस फ्लक्स के मान में परिवर्तन का विरोध करता है। तो जैसे ही हम क्या करते हैं, इसमें जो है इससे गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स के मान में परिवर्तन कर रहे होते हैं, तो ये दूसरी कुंडली जो है विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित करने लगती है ताकि उसके मान में परिवर्तन ना हो। इसका मतलब यह है कि यदि फ्लक्स बढ़ रहा है तो ये उसको कम करने का प्रयास करेगी, और यदि फ्लक्स कम हो रहा है तो यह उसे बढ़ाने का प्रयास करेगी। इस प्रकार से विद्युत वाहक बल की उत्पत्ति का कारण असल में उस कुंडली की जड़त्व वाली प्रवृत्ति है जो उसमें विद्युत वाहक बल के परिवर्तन का विरोध कर रही है, और इसी विरोध के कारण यहाँ पर ऋण चिन्ह लगाया गया है। तो इसके द्वारा हम यहाँ पर उत्पन्न धारा की दिशा को भी ज्ञात कर सकते हैं। हम लोगों ने इसके नियम को देखा। अब जो है हम लेंज के नियम और फ्लेमिंग के बाएं हाथ दाएं हाथ का नियम ये जो है देखेंगे अगले वीडियो में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आप हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को इस चैनल के बारे में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए धन्यवाद।